हेलो एवरीवन, इस video में हम 2021-22 में आयोजित प्रमुख राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों के बारे में पढ़ेंगे। विश्वास कीजिए, BPSC 68th और बिहार एसएससी दोनों ही परीक्षाओं में यहाँ से निश्चित रूप से कुछ न कुछ प्रश्न आएंगे ही। आप इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं 2021-22 में आयोजित प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के बारे में। पहला है इंटरपोल की 90वीं महासभा। आयोजन की तिथि कब आयोजित किया गया था? अक्टूबर 2022 में आयोजित किया गया था। कहाँ? नई दिल्ली में। प्रमुख बिंदु क्या रहा, क्या है इससे संबंधित? वर्ष उन्नीस सौ संतानवे के बाद भारत ने दूसरी बार दूसरी बार अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन की 90वीं महासभा की मेजबानी की, दूसरी बार। नेक्स्ट है विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? अक्टूबर 2022 में। कहाँ? दुबई में के अटलांटिस में। शिखर सम्मेलन ब्लॉकचेन पर बातचीत और कार्रवाई शुरू करने के लिए सरकार और निवेशकों सहित विशेषज्ञों को एक साथ लाने का एक प्रयास है। नेक्स्ट, विश्व डेयरी सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? सितंबर 2022 में। कहाँ? नोएडा में। प्रमुख बिंदु क्या रहा? इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। भारत दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है जो विश्व के कुल दूध उत्पादन का 21% उत्पादित करता है। नेक्स्ट है 22वां एससीओ शिखर सम्मेलन कहाँ कब आयोजित हुआ था? सितंबर 2022 में। कहाँ? उज्बेकिस्तान के समरकंद में, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हुए। बैठक में बहुपक्षीय सहयोग तथा वैश्विक महत्व से जुड़े मुद्दों पर चर्चा की गई। वर्ष 2023 के लिए एससीओ की अध्यक्षता भारत को सौंपी गई है। नेक्स्ट है गैस्टेक 2022 सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? सितंबर 2022 में। कहाँ? इटली के मिलान शहर में। इसमें भारत के केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने भाग लिया। इसका उद्देश्य कम कार्बन उत्सर्जन करने वाले एलएनजी ईंधन के उपयोग को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट, विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन सितंबर 2022 में आयोजित हुआ था दुबई में। इसमें भारतीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने भाग लिया था। प्रकाश जावड़ेकर नहीं, भूपेंद्र यादव। नेक्स्ट है भारत प्रशांत आर्थिक मंच की पहली व्यक्तिगत मंत्री स्तरीय बैठक सितंबर 2022 में आयोजित हुआ था। कहाँ? लॉस एंजलिस में, जिसमें भारत की ओर से केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने भाग लिया था। नेक्स्ट, पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन सितंबर 2022 में आयोजित हुआ था दुबई में। इसका उद्देश्य चिकित्सा प्रणाली में होम्योपैथी के महत्व को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट, एससीओ देशों के रक्षा मंत्रियों की बैठक अगस्त 2022 में आयोजित हुआ था उज्बेकिस्तान के ताशकंद में, जिसमें भारत के रक्षा मंत्री राजा राजनाथ सिंह ने भाग लिया। नेक्स्ट, I to you to का पहला शिखर सम्मेलन जुलाई 2022 में आयोजित हुआ था। ये वर्चुअल मोड में आयोजित हुआ था। इसमें छह क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने पर सहमति बनी: जल, ऊर्जा, परिवहन, अंतरिक्ष, स्वास्थ्य और खाद्य सुरक्षा। आई टू you to का मतलब क्या है? आई टू से दो देश आ रहे हैं, इंडिया और इजराइल। यू टू से दो देश, USA and U UAE. Next, बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन जुलाई 2022 में आयोजित हुआ था स्पेन के मैड्रिड में। अध्यक्षता नाटो के महासचिव जेंस जेम्स स्टोल्टेनबर्ग ने किया था। सम्मेलन के दौरान फिनलैंड और स्वीडन को गठबंधन में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया। नेक्स्ट, छब्बीसवीं राष्ट्रमंडल शासनाध्यक्षों की बैठक चोगम जुलाई 2022 में आयोजित हुआ था रवांडा के किगाली में। भारत का प्रतिनिधित्व विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किया। 2024 में चोगम की मेजबानी समोआ द्वारा की जाएगी। नेक्स्ट, अड़तालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन जुलाई जून 2022 में आयोजित हुआ था जर्मनी में। इस बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी हिस्सा लिया। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 जून 2022 में आयोजित आयोजित हुआ था पुर्तगाल के लिस्बन में। यह सम्मेलन सतत विकास लक्ष्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 जल के नीचे जीवन से जुड़ा हुआ है। सम्मेलन की सह मेजबानी केन्या और पुर्तगाल के सरकार के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट, चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जून 2022 में आयोजित हुआ था वर्चुअल मोड में। अध्यक्षता चीन ने किया था। थीम रहा foster high quality BRICS partnership usher in a new era for global development. Next, युवा सांसदों का आठवां वैश्विक सम्मेलन जून 2022 में आयोजित हुआ था कहाँ? मिस्र के शर्म अल शेख में। नागालैंड से राज्यसभा की सांसद एस फांगोन कोन्याक ने सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। नेक्स्ट, डब्ल्यूटीओ का बारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन जून 2022 में आयोजित हुआ था जिनेवा में। इसकी सह अध्यक्षता स्विट्जरलैंड एवं कजाकिस्तान ने की थी। नेक्स्ट, पहला अतुल्य भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन मई 2022 में आयोजित हुआ था मुंबई में। उद्देश्य क्या था? भारत को एक क्रूज हब के रूप में विकसित करना। नेक्स्ट, एससीओ रैट्स सम्मेलन 2022 मई 2022 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। इसकी मेजबानी भारत ने की थी। यूएनसीसीडी कॉप 15 सम्मेलन मई 2022 में आयोजित हुआ था कोटे डी आइवर के आबिदजान में। पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया। थीम था land life legacy from scarcity to prosperity, land life legacy from scarcity to prosperity. Next, सातवां रायसीना डायलॉग 2022 अप्रैल 2022 में आयोजित हुआ था। कहाँ? नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। थीम इसका रहा टेरानोवा इम्पेशंट इम्पेशियंट इम्पेराइल्ड। नेक्स्ट, पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2022 ये मार्च 2022 में आयोजित हुआ था वर्चुअल मोड में। विषय क्या रहा इसका? Towards a resilient region, towards a resilient region, prosperous economies, healthy people. अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? श्रीलंका के द्वारा की गई थी। स्टडी इन इंडिया 2022 मार्च 2022 में आयोजित हुआ था ढाका में। इसका उद्देश्य भारत और बांग्लादेश के बीच शैक्षणिक आदान प्रदान को बढ़ावा देना है। आयोजन किसने किया था? आयोजन भारतीय उच्चायोग के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट, छत्तीसवां अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस, छत्तीसवां अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस मार्च 2022 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। विषय क्या था? Geo sciences, geo sciences the basic science for sustainable future, geo sciences the basic science for sustainable future. Next, इक्कीसवां विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2022 ये फरवरी 2022 में आयोजित हुआ था, वर्चुअल मोड में आयोजित हुआ था। इसे टेरी द्वारा आयोजित किया गया। विषय रहा एक लचीले ग्रह की ओर एक सतत और एक एक सतत और न्यायसंगत भविष्य सुनिश्चित करना। नेक्स्ट, मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2022 फरवरी 2022 में आयोजित हुआ था बार्सिलोना में।
इसका उद्देश्य विभिन्न देशों में 5G के विकास पर ध्यान देना है। नेक्स्ट, पांचवा हिंद महासागर सम्मेलन, ये दिसंबर 2021 में आयोजित हुआ था यूएई के अबू धाबी में। भारत की ओर से विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भाग लिया। मुख्य विषय था हिंद महासागर पारिस्थितिकी अर्थव्यवस्था महामारी। हिंद महासागर पारिस्थितिकी अर्थव्यवस्था और महामारी। नेक्स्ट, इंडिया अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला दिसंबर 2021 में आयोजित हुआ था दिल्ली के प्रगति मैदान में। फोकस राज्य उत्तर प्रदेश और झारखंड। राज्य की कला एवं संस्कृति के लिए बिहार ने स्वर्ण पदक पुरस्कार जीता। विषय रहा आत्मनिर्भर भारत। तो यहाँ से एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि बिहार को स्वर्ण पदक मिला कला एवं संस्कृति के लिए। पहला डेमोक्रेसी समिट 2021 दिसंबर 2021 में आयोजित हुआ था वर्चुअली अमेरिका के द्वारा। भारत का प्रतिनिधित्व वर्चुअली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। इस सम्मेलन में 100 लोकतांत्रिक देशों ने भाग लिया। नेक्स्ट, भारत रूस टू प्लस टू वार्ता दिसंबर 2021 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। इस दौरान रूस के द्वारा 6 लाख से अधिक ए के टू जीरो थ्री राइफल की खरीद हेतु एम ट्वेंटी ट्वेंटी वन से ट्वेंटी थर्टी वन तक सैन्य तकनीकी सहयोग पर समझौता किया गया। इन राइफल का निर्माण उत्तर प्रदेश के अमेठी में किया जाएगा। नेक्स्ट, तीसरी भारत मध्य एशिया वार्ता, ये दिसंबर 2021 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। मेजबानी किसने किया? विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। नेक्स्ट, 21वीं Indian Ocean Rim Association I O R A मंत्रिपरिषद बैठक, ये नवंबर 2021 में आयोजित हुआ था, वर्चुअल मोड में आयोजित हुआ था। भारत का नेतृत्व विदेश राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह ने किया। अध्यक्षता किसने की थी? बांग्लादेश ने की थी। तेरहवां ए एस ई एम शिखर सम्मेलन 2021, ए एस ई एम का मतलब एशिया यूरोप मीटिंग, नवंबर 2021 में आयोजित हुआ था। कहाँ? कंबोडिया में। भारत की ओर से उपराष्ट्रपति के द्वारा सम्मेलन, सम्मेलन को संबोधित किया गया था। अब हम 2021-22 में आयो-, आयोजित प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन के बारे में पढ़ेंगे। पहला है बारहवां डिफेंस एक्सपो, ये अक्टूबर 2022 में आयोजित हुआ था गुजरात के गांधीनगर में। मुख्य बिंदु क्या रहा? इसमें सशस्त्र बलों द्वारा प्रदर्शन किया गया, जिससे भारतीय स्टार्टअप तथा निवेश को बढ़ावा मिलेगा। मुख्य विषय था पाथ टू प्राइड।
नेक्स्ट, खादी उत्सव 2022, ये अक्टूबर 2022 में आयोजित हुआ मुंबई में। उद्घाटन एमएसएमई मंत्री नारायण राणे के द्वारा किया गया। आयोजन किसने किया था? आयोजित किसने किया था? खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा किया गया था इसका आयोजन। नेक्स्ट, इंडिया आइडियाज समिट 2022 सितंबर 2022 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। विषय रहा अमेरिका भारत की समृद्धि को अगले 75 वर्षों में अधिक से अधिक बढ़ाना। नेक्स्ट, राज्य पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन 2022, यह सितंबर 2022 में आयोजित हुआ था हिमाचल के धर्मशाला में। इसका उद्देश्य पर्यटन विकास पर सभी राज्यों के विचारों को जानना है। नेक्स्ट, अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन 2022, ये सितंबर 2022 में आयोजित हुआ था गुजरात के सूरत में। इस सम्मेलन की अध्यक्षता केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा की गई थी। नेक्स्ट, लीड्स 2022 सम्मेलन आयोजित हुआ था सितंबर 2022 में नई दिल्ली में। इसका आयोजन फिक्की द्वारा किया गया, जिसे केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने संबोधित किया था। नेक्स्ट, दक्षिण क्षेत्रीय परिषद की तीसवीं बैठक, ये सितंबर 2022 में आयोजित हुआ था केरल के तिरुवनंतपुरम में। इसकी अध्यक्षता केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा की गई थी। केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद की तेईसवीं बैठक अगस्त 2022 में आयोजित हुआ था मध्य प्रदेश के भोपाल में। इसकी अध्यक्षता केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने की थी। खादी उत्सव 2022 अगस्त 2022 में आयोजित हुआ था गुजरात के अहमदाबाद में। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। इस दौरान खादी के महत्व को दर्शाने के लिए पचहत्तर सौ महिलाओं ने एक साथ चरखा चलाया। नेक्स्ट, भारत स्वच्छ वायु शिखर सम्मेलन अगस्त 2022 में आयोजित हुआ था बेंगलुरु में। उद्देश्य क्या था? वायु प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन आदि के विषयों पर विचार विमर्श करना। नेक्स्ट, खान और खनिजों पर छठा राष्ट्रीय सम्मेलन, ये जुलाई 2022 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। मुख्य अतिथि अमित शाह जी थे। नेक्स्ट, भारत का पहला पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन जुलाई 2022 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। Indian chamber of food and agriculture ICFA और एग्रीकल्चर टुडे ग्रुप द्वारा आयोजित किया गया था ये। नेक्स्ट, औद्योगिक डीकार्बोनाइजेशन समिट 2022, ये जून 2022 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। उद्घाटन नितिन गडकरी द्वारा किया गया। 2070 तक कार्बन न्यूट्रलिटी के लिए रोड मैप पर चर्चा हुई।
नेक्स्ट, इकतालीसवां हुनर हाट, चालीसवां हुनर हाट। इकतालीसवां हुनर हाट मई 2022 में आयोजित हुआ था आगरा में, और इकतालीसवां अप्रैल 2022 में आयोजित हुआ था मुंबई में। इसमें विभिन्न राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के कारीगर अपने हस्तशिल्प की प्रदर्शनी लगाते हैं। नेक्स्ट, सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन 2022, ये अप्रैल 2022 में आयोजित हुआ था बेंगलुरु में। उद्देश्य क्या था इसका? वैश्विक सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन में भारत को प्रमुख भागीदारों में से एक के रूप में स्थापित करना। नेक्स्ट, विंग्स इंडिया 2022 मार्च 2022 में आयोजित हुआ था तेलंगाना के हैदराबाद में। थीम क्या था? इंडिया एट 75, एविएशन इंडस्ट्री के लिए नया क्षितिज। उद्देश्य क्या था? व्यापार, निवेश, क्षेत्रीय संपर्कता पर ध्यान केंद्रित करना। नेक्स्ट, खा, खाड़ी देश निवेश शिखर सम्मेलन, खाड़ी देश निवेश शिखर सम्मेलन ये मार्च 2022 में आयोजित हुआ था। ये श्रीनगर में आयोजित हुआ था। उद्देश्य क्या था? जम्मू एवं कश्मीर में निवेश को बढ़ाना तथा साथ ही पर्यटन का विकास करना। नेक्स्ट, टेक कॉन्क्लेव 2022, ये मार्च 2022 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। उद्देश्य क्या था? भारत में प्रौद्योगिकी के उपयोग को बढ़ावा देना। नेक्स्ट, राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव, ये मार्च 2022 में आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। इसका उद्देश्य युवाओं के अपने देश के लिए विचारों को साझा करने के लिए मंच प्रदान करना है। नेक्स्ट, इंडिया ग्लोबल फोरम, ये मार्च 2022 में आयोजित हुआ था बेंगलुरु में। यह फोरम स्टार्टअप्स, यूनिकॉर्न, युवा उद्यमी आदि को प्रोत्साहित करता है। नेक्स्ट, पैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला, ये मार्च 2022 में आयोजित हुआ था हरियाणा के फरीदाबाद में। साझेदार देश उज्बेकिस्तान और उज्बेकिस्तान था और थीम और थीम स्टेट जम्मू कश्मीर था। थीम स्टेट जम्मू कश्मीर है। नेक्स्ट, 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस, ये जनवरी 2022 में आयोजित हुआ था महाराष्ट्र के पुणे में। थीम था महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। नेक्स्ट, छठवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन, ये कब आयोजित हुआ था? नवंबर 2021 में। कहाँ पे? राजगीर के नालंदा विश्वविद्यालय में। थीम क्या था? कोविड नाइन्टीन संक्रमण के बाद विश्व व्यवस्था के निर्माण में धर्म धम्म परंपराएं। थीम था कोविड नाइन्टीन संक्रमण के बाद विश्व व्यवस्था के निर्माण में धर्म धम्म परंपराएं। उद्घाटन किसने किया था? उद्घाटन उपराष्ट्रपति श्री वेंकैया नायडू के द्वारा किया गया था।